हेलो एवरीवन, यह है वीडियोस वर्ल्ड चैनल और आप देख रहे हैं यूट्यूब ट्यूटोरियल सीरीज़। एक सीरीज़ मैंने स्टार्ट की है how to draw shear force diagram and bending moment diagram, उसकी फोर्थ वीडियो है। और ये जो आप देख रहे हैं टूल, ये पेंट है जो हर माइक्रोसॉफ्ट विंडो में होता है। इसी की हेल्प से आज हम इस, इस ट्यूटोरियल को बनाएंगे। बहुत ही अच्छा टूल है, साथ में आप इसको भी थोड़ा सा सीख जाएंगे। इसको यूज़ किया जी कीजिए, बहुत काम का है प्रेजेंटेशन बनाने में, किसी और काम में। तो चलिए सबसे पहले हम एक बीम बनाते हैं। ये बीम बना के कलर दे दिया हमने ग्रे। उसके बाद हम बनाते हैं सिंपल सपोर्टेड बीम की प्रॉब्लम है तो एक पिन होगी, एक रोलर सपोर्ट होगी। अभी हम रोलर सपोर्ट को ड्रॉ करने में टाइम लगेगा, तो पिन एक को पिन मान लीजिए, ए को फर्स्ट को और सेकंड को रोलर मान लीजिए। और एक point load लगाएंगे हम, दूसरा point load लगाएंगे इन पर। इनको कलर्स भी दे देंगे और इनके ऊपर हमें इनकी इंटेंसिटी की वैल्यू भी डालनी है। तो कलर रेड दे देते हैं हम, सपोर्ट को ब्लू दे देते हैं और आप कर्स लोड्स को रेड दे देते हैं क्योंकि लोड तो डेंजर होता ही है। तो उसके बाद आप देखिए यूडीएल बनाना है तो मैं किस तरह से बनाऊंगा। मैंने एक सर्कल बनाया है, उसको सिलेक्ट किया क्रॉप टूल से और कंट्रोल दबा के उसी को मैं कॉपी पेस्ट करता गया करता गया। ये देखिए यूडीएल बनाने का तरीका है <laughs> एक रफली। और मैंने क्रॉप टूल से फिर आधा सर्कल को क्रैक किया और उसके बाद ऊपर ले आके पेस्ट कर दिया। ये बन गया हमारा यूडीएल। अब आती है बात वैल्यूज़ की। तो यहाँ पे हम टू किलो न्यूटन ले लेते हैं वैल्यू इस point load की। थोड़ा सा टेक्स्ट का साइज़ कम कर देते हैं और यूडीएल ले लेते हैं four kilo newton per metre. UDL की यूनिट यूनिट होती है आपकी kilo newton per metre. Along the length ये लोड लग रहा होता है। और दूसरे point load को भी टू ही ले लेते हैं, इससे सिमेट्रिक हो जाएगा ये, है ना। बाय लोडिंग और लोडिंग की पोजीशन ये सिमेट्रिक है, ठीक है। सिमेट्रिक लोड में रिएक्शन निकालना इजी होता है। वैसे तो आप लोगों को पता ही है रिएक्शन कैसे निकालते हैं, अगर आप चाहते हो तो उसके ऊपर भी वीडियो बना सकता हूँ, लेकिन अभी फ़िलहाल हम रिएक्शन केवल निकालेंगे सिमेट्रिसिटी के हेल्प लेके। तो टोटल स्पेन है ये हमारा ट्वेल्व मीटर का स्पेन है। अब समय लोड की पोजीशन भी दोनों साइड सिमेट्रिक है तो हमें रिएक्शन निकालना बहुत हमारे लिए इजी है। तो यहाँ पे होगी हमारी एक रिएक्शन आर ए, उसको अभी एरो ड्रॉ कर देते हैं और दूसरे पॉइंट पे हमारी रिएक्शन होगी आर बी। इनको भी कुछ कलरफुल बना देते हैं, पेंट भी आप सीखते जा रहे हैं। आर ए और आर बी।
R B. अब हम कैलकुलेट करेंगे रिएक्शंस को। तो, तो सबसे पहले हमें क्या कैलकुलेट करना होगा, टोटल लोड, कि टोटल लोड हमारे बीम पर कितना लग रहा है। तो टी एल से हम टोटल लोड को शो करते हैं। तो टोटल लोड सबसे पहले हमारा लग रहा है टू किलो न्यूटन, ठीक है, टू किलो न्यूटन की यूनिट क्या है, किलो न्यूटन, तो सारे लोड किलो न्यूटन में लेंगे। प्लस सेकंड लोड है फोर किलो न्यूटन पर मीटर, उसे किलोमीटर में बनाने के लिए जितने स्पेन पे लग रहा है उससे multiply four by four sixteen kilo newton. उसके बाद हमारा लग रहा है टू किलो न्यूटन, तो टोटल लोड हो गया ट्वेंटी किलो न्यूटन। क्योंकि हमारा सिमेट्रिक है तो रिएक्शन टोटल लोड की हाफ हाफ हो जाएगी, ten kilo newton and ten kilo newton. तो आर ए हो जाएगा हमारा ten kilo newton and ten kilo newton, R B भी हो जाएगा हमारा टेन किलो न्यूटन। रिएक्शन बनने के बाद नेक्स्ट स्टेप होता है वर्टिकल लाइंस खींचना, जिनके ऊपर हमें डायग्राम ड्रॉ करने हैं। तो सबसे पहले रिएक्शंस के लिए एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद जो आपका point load लगे हुए हैं वहाँ पे आप रिएक्शन उन point load के लिए एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर लीजिए। उसके बाद जो आपका यूडीएल जहाँ से स्टार्ट हो रहा है वहाँ पे, जहाँ पे एंड हो रहा है वहाँ पे, और एक यूडीएल के सेंटर से, और कोई हमें लगभग ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसके बाद हम हॉरिजॉन्टल लाइन खींचते हैं शियर फोर्स के लिए, एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचते हैं हम बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के लिए, और यहाँ पे लिख भी देते हैं इनके सामने shear force diagram and bending moment diagram. अब स्टार्ट करते हैं हम ब्रश लेके डायग्राम को ड्रॉ करना। तो देखिए जो ए पॉइंट है उस पर एक रिएक्शन लग रही है टेन किलोमीटर और एरो अपवर्ड की ओर जा रहा है, तो एक लाइन हमें ड्रॉ करनी होगी जिसकी इंटेंसिटी क्या होगी, टेन किलो न्यूटन। उसके बाद हमें हॉरिजॉन्टल मूव होना है, जब कोई लोड नहीं होता हॉरिजॉन्टल मूव होते हैं, यहाँ पे रुक जाएंगे। डाउनवर्ड है टू, इसकी इंटेंसिटी क्या है जो हॉरिजॉन्टल लाइन है टेन, और फिर ऊपर से डाउनवर्ड टू आ गया तो थोड़ी घट जाएगी हॉरिजॉन्टल लाइन, अब हो जाएगी एट, और फिर हम चलते जाएंगे और यहाँ पे जाकर रुक जाएंगे। उसके बाद भी डाउनवर्ड लोड है, लेकिन उसका टाइप क्या है, यूडीएल। तो यूडीएल जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे यूडीएल की लोड की वैल्यू बढ़ती जाएगी। अगर हम केवल टू मीटर के स्पेन में देखें, ये जो हमारा टू मीटर का स्पेन है इसमें देखें अगर हम, तो four into two eight kilo newton downward हमें मिलेगा, और हमारी जो अभी हॉरिजॉन्टल लाइन मूव हो रही है वो एट किलो न्यूटन है, तो यानी कि वो ज़ीरो हो जाएगी उस स्पेन तक जाते जाते, है ना।
ये टेन है, ये हमारा एट है। अब ये जाते जाते गिरती जाएगी डाउनवर्ड, इंक्लाइन लाइन यूडीएल के लिए जीरो हो गई। उसके बाद आधा यूडीएल बचा है, वो स्टार्ट होगा नीचे को, डाउनवर्ड है तो नीचे से जाएगा जाएगा और एट इंटेंसिटी तक बढ़ेगा। उसके बाद कोई लोड नहीं है, हॉरिजॉन्टली मूव होंगे। उसके बाद टू किलोमीटर ऐड हो जाएगा क्योंकि डाउनवर्ड है, ये हो गया एट प्लस टू टेन, फिर हॉरिजॉन्टल मूव होंगे हम और ये अपवर्ड टेन आ गया। टेन हॉरिजॉन्टल लाइन जो टेन की है, अपवर्ड टेन वहाँ जाके मिल जाएगी। और ये है हमारा शियर फोर्स डायग्राम, ये पॉजिटिव और ये नेगेटिव, इनकी वैल्यूज़ भी यहाँ पे हम टाइप कर देते हैं, ten kilo newton, eight kilo newton, इसी तरह यहाँ पे एट और यहाँ पे टेन किलो न्यूटन। अब हम स्टार्ट करते हैं bending moment draw. Bending moment के लिए सिंपल हमें शियर फोर्स का एरिया कैलकुलेट करना है। तो अगर फर्स्ट रेक्टेंगल देखें हम शियर फोर्स का, तो उसमें एक बार उसका टेन का है और उसके विड्थ है टू की, तो टोटल एरिया हो गया ट्वेंटी। तो ज़ीरो से स्टार्ट होगा और ट्वेंटी तक जाएगा, ये इंक्लाइन लाइन जाएगी हमारी बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की। तो स्टार्ट करते हैं बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ करना। ये ये इंटेंसिटी कितनी है, जीरो से पहुंची twenty kilo newton per metre. Per metre नहीं होता, किलो न्यूटन मीटर होता है आपका बेंडिंग मोमेंट। अब नेक्स्ट रेक्टेंगल वही पॉजिटिव है, इसमें ऐड हो जाएगा, उसका एरिया कितना है एट इंटू टू सिक्सटीन। तो अभी तक हमारा बेंडिंग मोमेंट कितना पहुंचा ट्वेंटी, ट्वेंटी में सिक्सटीन ऐड हो जाएगा तो कितना पहुंचेगा हमारा ये थर्टी सिक्स किलो न्यूटन मीटर। ये ट्वेंटी होगा, टेन नहीं ट्वेंटी होगा ये, और ये होगा थर्टी सिक्स किलो न्यूटन मीटर। उसके बाद है हमारा एक ट्राइंगल, ये भी पॉजिटिव है, इसका एरिया निकालते हैं पहले। आ, तो एरिया एक ट्राइंगल का क्या होगा, हाफ लेंथ इंटू बेस, तो हाफ हाई कितना है इसका इंटेंसिटी एट और उसका बेस टू, तो ये तो एट किलो न्यूटन हो गया हमारे पास। और पहले से बेंडिंग मोमेंट हमारा कितना आ चुका है थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स में एट ऐड हो जाएगा forty four kilo newton. But UDL है, ट्राइंगल है, तो पैराबोला की फॉर्म में वो इंक्रीज होगा, ये हो गया पैराबोला। अब देखिए क्योंकि सिमेट्रिक बीम है, शियर फोर्स भी सिमेट्रिक है, सेम इधर है, पॉजिटिव जैसा है, नेगेटिव केवल डाउनवर्ड का फर्क है, तो बेंडिंग मोमेंट उसी तरह से ड्रॉ कर देंगे। जो हाफ हमारा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बचा सेम, तो मैक्सिमम बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू यहाँ पे कितनी आ रही है आपकी फोर्टी फोर किलो न्यूटन मीटर। और इस तरह से हमारा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम ड्रॉ हो गया। तो बहुत इजी तरीका है। इसी तरह से अभी हम पहले सिंपल सपोर्टेड के सारे फिनिश करेंगे प्रॉब्लम्स के बाद फिक्स की, फिक्स का थोड़ा सा डिफरेंट होगा, लेकिन सिंपली आप बना सकते हैं बहुत इजी तरीके से। मैं आपको बता दूं, मैंने कई सालों से shear force bending moment diagram की कोई प्रैक्टिस नहीं की है, ना कोई पढ़ा है मैंने, सीधा वीडियो बनाने बैठ जाता हूँ मैं डायरेक्ट, और ना ही कहीं वीडियो पॉज होती है। इतना सिंपल तरीका है कि मैं आज तक ये नहीं भूला हूँ और मैंने डायग्राम ड्रॉ कर दिया। अभी तो सिंपल सिंपल प्रॉब्लम है, उसके बाद मैं बड़ी प्रॉब्लम बनाऊँगा। और एक चीज़ और मैं बता दूं कि मेरी एक वेबसाइट भी है civil engineers for civil dot com, उस पर जाके भी आप ट्यूटोरियल्स और अदर डाटा आप वहां से ले सकते हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और आप थोड़ी सी मेरी हेल्प करना चाहते हो तो आप मेरी वेबसाइट पर जाकर आप जब उसे ओपन करेंगे तो साइड में जो एड्स होते हैं उन पर क्लिक कर सकते हैं, जिससे मुझे थोड़ी बहुत अर्निंग हो सकती है। जैसे कि आप लोग सब जानते हैं कि Civil Engineer यूज़र्स बहुत कम है, व्यूवर्स बहुत कम है, तो मेरे जो चैनल्स पे व्यू बहुत कम आते हैं, अर्निंग इतनी हो नहीं पाती है। लेकिन इसमें वीडियोस बनाने में बहुत टाइम लगता है, तीन से चार घंटे लग जाते हैं वीडियो बनाना, फिर एडिटिंग करना, फिर अपलोड करना, फिर सारा उसकी फॉर्मेटिंग करना, और अर्निंग कुछ होती नहीं है। तो ये मेरे इंटरेस्ट के ऊपर है, मैं इंटरेस्ट है इसलिए मैं बनाता हूँ। अगर आप थोड़ा एड्स पे क्लिक करेंगे मेरी वेबसाइट पे जाके तो मेरे को थोड़ी हेल्प होगी। जिस तरह से मैं ये वेबसाइट बना रहा हूँ, इसमें मैंने वेबसाइट पे ये पूरी वीडियो, ये जो वीडियो मैंने अभी बनाई है, ये वीडियो मैं बना चुका था, लेकिन किसी वजह से माइक काम नहीं कर रहा था तो ऑडियो रिकॉर्ड नहीं हुआ। तो मैंने दोबारा से इस वीडियो में ऑडियो रिकॉर्ड रिकॉर्ड किया और दोबारा माइक में कोई दिक्कत आ गई, फिर रिकॉर्ड नहीं हुआ। फिर मैंने दोबारा ये ऑडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ मैं इसमें, इस वीडियो के ऊपर, और तीन बार जाके ये वीडियो मैं डेढ़ से दो घंटे इस वीडियो में बनाने में लगे हैं। तो अगर मेरी ये मेहनत आपको पसंद आई और आपकी कोई भी हेल्प होती है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और मेरी वेबसाइट पे जाना ना भूलें और कमेंट करें जो भी आपको हेल्प चाहिए। Thank you.